तो दोस्तों यह जो वीडियो है यह है अकॉर्डिंग टू दे उत्तर प्रदेश फाइनेंसियल बजट 2023-2024 उत्तर प्रदेश रैंक फॉर्स्ट इन दे कंट्रे इन फॉलोइंग सेक्टर किन-किन सेक्टर में उत्तर प्रदेश का रैंक वन है वो देखा जाएगा जो कि आप कि आने वाली PCS की परिक्षा है या फिर UP का कोई भी एक्जाइम हो वन्डे एक्जाइम हो स्टेट PCS हो एजुकेशन डिलेटेट को एक्जाइम हो उसके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हैं उत्तर प्रदेश रैंक्स फॉ जोजना रूरल एंड अर्बन ठीक है फिर है अंडर दे स्मार्ट सिटी मिशन उत्तर प्रदेश रैंक फॉर्स्ट इन दे कंट्री इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ट कॉंटेस्ट ठीक है एंड इन ट्रांसफर ऑफ फंड्स टूदा बेनिफिसरीस त्रू डीवीटी थू पी एफ एमेस पोर्टल ठीक है ट्रांसफर ऑफ फंड में भी यूपी रैंक वन पे हैं यह याद रखेगा फिर है उत्तर प्रदेश रैंक फॉर्स्ट इन दे कंट्री मिल्क प्रोडेक्शन ठीक है सुगर केन सुगर प्रोडेक्शन एंड सप्लाई ओफ एथेनॉल इन सार प्रदेश बिकेम फॉर्स्ट इस्टेट कर्डिट टू पे सब्सीडी सुपर्मर्स एग्री कल्चरल इन्पूट थो डीवीटी ठीक है फिर है उत्तर प्रदेश रैंक फॉर्स इन दे कंट्री तो हैव एडमिनिस्टरिश एडमिनिस्टर्ड इमिनिस्टर और दैं 39.20 करोर डोजेस के साथ UP rank 1 पे है फिर है उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश become the leading state in the country to establish and run medical educational institute medical educational institute में भी उसको चलाने में भी उत्तरप्रदेश rank 1 फिर है उत्तरप्रदेश has been awarded inspiring leader under the start-up ranking by government of India ठीक है जो start-up ranking थी government of India की उसमें उत्तरप्रदेश को as a inspiring leader award किया गया है फिर है और उसके बाद implementation of skill development policy skill development जो policies हैं उसके भी implementation में उत्तरप्रदेश का पहला स्थान है first rank है इट rank first in the country registered अंडर अटल पेंसन योजना अटल पेंसन योजना के अंडर में registration के में भी उत्तरप्रदेश rank 1 पे है so far in the financial year 2022-23 under the मनरेगा scheme उत्तरप्रदेश has achieved the first rank in the country by creating 26,29,000 man days ठीक है मनरेगा में भी योपी का rank 1 है फिर आता है प्रदान मंत्री स्वनिधी योजना इसमें भी first position पे है in loan distribution by disbursing loans worth rupees 11,090,49,000 to more than 10,33,000 street vendors in the country जो आपका प्रदान मंत्री स्वनिधी योजना है जिसमें street vendors को loans दिया जाता है उसमें भी योपी का rank 1 है फिर है उत्तरप्रदेश is the largest consumer and labor market ठीक है consumer और labor market जो है वो उत्तरप्रदेश उसमें भी rank 1 पे है काफी बड़ा hub है यहाँ पे फिर आगे बढ़ते हैं उत्तरप्रदेश rank 1 first in the country with 8.5 like करोड अकाउंट्स अंडर प्रदान मंत्री जन्धन योजना जो आपका प्रदान मंत्री जन्धन योजना है अटल पेंसन योजना है स्वा निथी योजना है इन सब योजनाओं में उत्तरप्रदेश rank 1 पे हो कहीं पे रजिस्ट्रेशन हो, अकाउंट हो, फंज देना हो इन योजनाओं के अंडर में UP 1 है आप योजनाओं का नाम याद रखिएगा ठीक है अगला जो है जो आपका प्रदान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना है इसमें भी इन्रोल्मेंट में लगभग 4.29 करोड इन्र काउंट्री ठीक है जी एस्टी रजिस्ट्रेशन में भी फिर है एफेक्टिव लॉबिंग इन बीग इसोड बाइदा अप्वाइंटिं स्पेशल प्रोसेक्यूटर इन स्पेशल कोड फॉर सीरियस केसे रिलेटेट तु क्राइम अगेंस्ट विमें और चाइल्ड क्राइम ठीक है उत्तर प्रदेश है इसको बेस्ट श्टेट केटेगरी में रखा गया है फिर है टोटल ऑफ फुस्टी टू पॉइंट सेवन सेवन लाख हाउसस है बिन सैंग संड अंडर प्रधान मंत्री मुख्य मंत्री आवास यूजना फिर प्रधान मंत्री या फिर मुख्य मंत्री आवास यूजना है इसमें भी यूपी का रैंक वन है ठीक है जिसमें 52.77 लाख हाउसस सैंग संड हुए है और 39.66 लाख हाउसस जो है है वो अभी तक कंप्लीट भी हो चुके हैं फिर है दा इस्टेट रिसीव दा फॉर्स प्राइस पॉर्स प्राइस पॉर्स प्रधान मंत्री आवास यूजना फॉर एक्सिलेंस इन रूरल हाउसिंग कंस्रेक्शन फिर उत्तर प्रदेश गोवर्मेंट इस ओर्गनाइजिं प्रधान मंत्री और उत्तर प्रदेश हैस बिन रैंक फॉर्स इन दे कंट्री इस ऑफ डूइंग बिजनस इन MSME इकोसिस्टम इंडिया तो इस ऑफ डूइंग विजनस में भी उत्तर प्रदेश को 2018 में रैंक बन दिया गया था तो यह हमने देख लिया कि बजट जो आपका आया है अभी फाइनेंसियल बजट उत्तर प्रदेश का 2324 वाला इसमें किस सेक्टर में उत्तर प्रदेश को रैंक बन दिया गया है तो ऐसे ही आपका देखे यूपी पीसेस का जो स्टेट पीसेस वाला एक्जाम है उसकी डेट है आपके 14 में इसकी पूरी तयारी के लिए यहां पर हमारे चैनल पर आपको इंपोर्टेंट वीडियो दिये जाएंगे तो ऐसे ही बने रही अपनी तयारी करते रही है थैंक्यू सो मच